और जले रुकरते अगली खबर के ओर कुद्रत जब तबाही मचाने पर आमादा हो तो इंसान की सारी कोशिशे बौनी साबित होती है इन दिनों आधिस से अधिक हिंदुस्तान में ऐसा ही हो रहा है देश के कई राजे इन दिनों प्रले जैसे हालात से गुजर रहे हैं अलग-अलग शेहरों से सर्ण कर देने वाले मंजर सामने आ रहे हैं इसी पर देखे ये स्पेशल रिपोर्ट सैलाब के कहर की संसनी घेज तस्वीरें मूर्सलाधार बारिश की चुनोती भरी तस्वीरें देश के कई लाकों में मौसम का हाई अलर्ड कुदरत जब तबाही मचाने को आमादा हो तो कुछ नहीं देखती अपने रस्ते में आने वाली हर चीज को तभा कर देती है इस वक्त कमोबेश देश के अलग-अलग लाकों से ऐसी संड कर देने वाली तस्वीरें आ रही है ये द्वारका का हरी पर पानेली मार्क है बाल का पानी प्रचंड वेग के साथ बह रहा है एक कार सवार ने सलाब को पार करने की कोशिश की लेकिन जिसका अंदाजा था वही हुआ लहरों की ताकत में मशीन की ताकत को जाम कर दिया जिसका नतीज़ा ये हुआ कि इस गाड़ी में सवार लोगों की जान पर बन गई इसके बाद इस थानिये लोगों ने इस गाड़ी को एक ट्रेक्टर से बांद दिया और कड़ी मशक्कत के बाद गाड़ी को खीच लिया गया ये वीडियो शिंगोडा नदी का है जहां सेलाब ने सारी सीमाओं को तोड़ दिया है जमजिर धोध नाम के वाटरफॉल पर उमड़ा ये सेलाब निचले लाकों में तबाही के संकेत दे रहा है गिर सोमनात में मुशलाधार बारिश ने हालात भयावे कर दिये है गिर के जंगलों से होकर गुजरती नदी ध्याशत पैदा कर रही है बानेच धान के पास सेलाब की रफतार ऐसी है कि मानो ये लहने सब कुछ बहा ले जाने को तयार है केदारेश्वर चैक डैम की तस्मीरे भी देख लीजिए डैम ओवर फ्यो हो चुका है जुडवली और इटवाया गाउं को जोड़ने वाली सड़क मच्छोंदरी नदी में समा गई है जिस वज़ा से सड़क पर आवाजा ही ठप हो चुकी है तस्वीरे देख कर समझा जा सकता है कि पूरे गिर सोमनाथ में सैलाब किस कदर तबाही मचा रहा है प्राची तीर्थ पर मजूद माधव राय मंदिर बाड में समा गया है उपर इलाकों में हो रही बारिश की वज़ा से सरस्वती नदी में जबर्दस तुफान है बाड का पानी अपनी सीमा से कई मीटर के उचाई पर बह रहा है जिस वज़ा से यहां लोग डरे सहमे है दावा किया जा रहा है कि एक दिन में हुई छेंच बारिश ने सब कुछ डुबो कर रख दिया है शॉपिंग कॉंप्लेक्स से लेकर घरों तक पानी ही पानी नज़र आ रहा है पंपिंग सेट से पानी को निकालने की कोशिश भी हो रही है लेकिन भारिश इतनी ज्यादा हो रही है कि सारी विवस्ताएं सड़क पर उम्ड़े सेलाथ के साथ बह गई है अमरेली में भी भारी बारिश की वज़ा से हालात बेकाबू हो चुके हैं जिले की रधियां अपनी हदों को पार कर चुकी है पातला गाउं से आई ये तस्वीर देखिए जहां सेलाथ की टककर ने सड़क के दोनों किनारों को लील लिया है और अब अमरेली के तितानिया गाउं की रोंक्टे खड़े कर देनी वाली दस्मीरे भी देख लीजिए यहां का खोडियार मंदिर बार में डूप चुका है सेलाब की लहरे यहां लगातार विक्राल रूप लेती जा रही है राज़कोट में भी पांच से साथें छुई बारिश ने हालात भयावे कर दिये हैं बारिश के बाद सड़कों पर सेलाब उमर गया है जिस वज़ा से गामों का संपर्ग सड़कों से कट गया है और लोगों को आवा जाही में खासी दिक्कतों को सामना करना पड़ रहा है यह रोंटे ख़़े कर देनी वाले तस्वीरे मद्ध परदेश के मुरैना जिले की हैं यहां टिक्टॉली दूमदार ज़रने पर तीन दोस्ट पिकनिक मनाने आये थी लेकिन अचानक पानी बढ़ने की वज़ा से तीनों तेज धारा के बीच फस गए आनंग फानन में स्थानिय प्रशासन तक सूचना पहुचाई गई जिसके बाद स्थानिय लोगों की मद्ध से तीनों लोगों को रेस्क्यू किया गया उदर मौसम विभाग ने अगले कुछ घंटे दिल्ली यूपी बिहार जारकंड मद्यपरदेश चतीजगर, राजिस्थान, महराश, उत्तराखंड और हिमाचल परदेश में भारी बारिश की आशंकर जिताई है यही वजह है कि प्रशासन की होड से तमाम जिलों को लगातार एडवाइजरी जारी की जा रही है और लोगों से अपील की जा रही है कि ऐसी जगहों पर जाने से बचें जहांचानक पानी बढ़ने का खतरा हो क्योंकि मौसम के इस हाई अलर्ट में पता नहीं कब कहां से नए मुसीबत का सामना हो जाए और चले रुकरते अगली खबर के ओर कई महिनों से टीम इंडिया के स्टाक रिकेटर हार्दिक पांजया और उनकी पतनी नताशा स्टेंकोविक की तलाक की खबरे उड़ रही थी लेकिन अब इस खबर पर हार्दिक पांजया की तरफ से मुहर लग गई है हार्दिक और नताशा दोनों ने तलाक का एलान कर दिया है देखे रपोर्ट टीम इंडिया ने पिछले महिने ही टी-20 वर्ड कप जीता है फाइनल में जाए स्टार और राउनर हार्दिक पांडया जीत के हिरू रहे लेकिन शादी की पिछ पर उनकी पारी ज्यादा लंबी नहीं चल सकी पिछले कई महिनों से हार्दिक पांडया और उनकी पतनी नताशा स्टेंकोविक की तलाक की खबरे सोशल मीडिया प्लेटफर्म पर तैर रही थी लेकिन अब हार्दिक और नताशा दोनों ने इस पर मुहर लगा दी है आब उनकी राहे जुदा हो गई है सोशल मीडिया प्लेटफर्म पर दोनों ने तलाक का एलान कर दिया है हार्दिक पांडया और नताशा की शादी सिर्फ चार साल ही चल पाई आईपिल के दोरान दोनों के तलाक की खबरे हर तरफ चाही हुई थी लेकिन तब हार्दिक और नताशा दोनों ने इस पर कोई प्रतिकरिया नहीं दी थी हलांकि बीच बीच में इस खबर को अफवा भी बताया गया लेकिन अब दोनों ने तलाक की पुष्टी कर दी है हार्दिक जब आईपिल में खेल रहे थे तब से ही अंदाजा हो गया था कि उनके और नताशा के संबंद खत्म होने की कगार पर है हार्दिक और नताशा ने गुरुवार को सोशल मीडिया पर अलग होने की जानकारी शेयर की हार्दिक पांडिया ने लिखा नताशा और मैंने चार साल सात रहने के बाद आपसी सहमती से अलग होने का फैसला किया है हमने इस रिष्टे को बनाए रखने की पूरी कोशिश की और अपना सब कुछ लगा दिया लेकिन अब हमें लगता है कि हम दोनों के लिए यही सही फैसला है यह हमारे लिए बहुत मुश्किल फैसला था हमने साथ में खुशी के पल बिताए एक दूसरे के सम्मान का ख्याल रखा एक फैमिली के तौर पर आगे बढ़े नताशा कुछ दिन पहले ही हारदिक का घर छोड़ कर अपने पैरेट्स के पास चली गई थी नताशा और हारदिक ने अपने बेटे अगस्य के बारे में भी बताया उनका कहना है कि वो दोनों मिलकर उसकी परवरिश करेंगे और सुनिश्चित करेंगे कि उसे दुनिया की सारी खुशिया मिले उन्होंने अपने फैंस से समर्थन और प्रैवेसी का सम्मान करने की भी अपिल की है हारदिक पांडिया और नताशा स्टनकोविक ने एक जनवरी 2020 को सगाई की थी कोरोना महमारी के दोरान दोनों की 31 मई 2020 को शादी हुई 30 जुलाई 2020 को नताशा ने बेटे अगस्य को जनम दिया 14 फरवरी 2023 को नताशा और हारदिक ने उदैपूर में दूसरी बार क्रैंट वैडिंग की थी नताशा सर्विया की रहने वाली हैं वो पेशे से मॉडल है साल 2012 में वो भारत आई थी उन्होंने बॉलिवूड में भी किस्मत आजमाई एक फिल्म में आइटम सौंग भी किया नताशा बिग बॉस आर्ट और नच बलिये जैसे शो का हिस्सा भी रही है हारदिक से मुलाकात के बाद दोनोंने शादी का फैस्ला लिया था लेकिन अब चार साल के बाद दोनों के रास्ते अलग हो चुके है विरो रिपोर्ट न्यूज एटीन राजूराम शामल है राम प्रफाल से जो है पेपर ले करके पाच करोड में बाजार में सोदा किया था और आप रिमांड पर ले करके एडी जो है राजूराम से पूछताच करेगी जादा जानकारी के लिए सवदता हमारे साथ राकेश जो चुके है राकेश एक और गिरफतारी इस पूरे मामले मुए हुई है क्या कुछ जानकारी अभी बिल्कुल देखिए जिस तरीके से प्रवर्टर निदेशाले जो पेपर लिग प्रकुरिंट की जाच कर रहा है जाच में जो राजूराम इराम नाम का ये व्यक्ती है ये ही मुखी सरगना है जो शिक्षा संकुल से पेपर लिग होने के बाद बजार में इसको पेपर को प्रवर्तर निजे साले की तीम को पहले से मिल चुके हैं चुकि राम करपाल मेना के सासा दूसरे वो लोग जो पेपर लिक प्रकरण में सामिल थे उनके खातों में पैसा ट्रांसफर हुआ है यह जो राजुराम इराम है इतके खिलाब तीस से जादा मामले अलग अलग जाच अजिंसियों में दर्ज हैं इसको एडी न कष्टडी में लिया है कष्टडी में लेकर किसे पूछाच की जाएगी साथी कहां कहां पर पेपर सप्लाई किया कितनी उसकी कीमत वसूली गई कितना पैसा कुल पेपर लिक प्रकरण में जो है उगाई के जरी आया और उस पैसे को कहां लगाया गया इन तमाम सवालों की प्रवतर निदे साले के अधिकारियों ने तैयार कर ली है और अब इसे गहनता से पूछताच की जाएगी कई ऐसे नए सक्षी सामने आएंगे अब इस पूछताच होगी राजुराम से तो और बड़े खुलासे होगी आप नजब बना करके रखें शुक्रिया तमाम जनकारी साजा करने के लिए और बिंगलेरों के जीटी मॉल में एक बुजुर की एंट्री धोती पहनने की विज़से बैन की गई थी जब मामले ने तूल पकड़ा अब करना तक सरकार ने भी कड़ी कारवाई की है मॉल पर साथ दिनों के लिए ताला जड़ दिया किया है देखे रिपोर्ट धोती को लेकर हंगाबा मॉल में साथ दिन के लिए जड़ गया ताला 16 जुलाई मंगलवार के दिन बैंगलूर में एक धोती पहने बुजुर किसान को मॉल में एंट्री नहीं दी गए जिसके बाद तो किसानों ने मोचा खोल दिया मामले ने सूर पकड़ा तो कर्नाडर सरकार भी हरकत में आई और मॉल के खिलाब कड़ा एक्शन लिया सरकार के आदेश के बाद बैंगलूरू महानगर पालिका ने जीटी मॉल को साथ दिनों के लिए बंद कर दिया मॉल के सभी प्रवेश द्वार बंद कर दिये गये अब साथ दिनों तक लोग मॉल नहीं जा सकते मामला सोले जुलाई का है जब हावेरी के रहने वाले एक भुजुर किसान फकी रप्पा और उनके बेटे फिक्चर देखने के लिए बैंगलूर के जीटी वॉल्ड मॉल में पहुचे लेकिन मॉल में डूटी में तैना सिक्योर्टी गार्ड ने उन्हें एंट्री देने से मना कर दिया क्योंकि बुजुर किसान ने परमपरागत पर इधान धोटी कुर्टा पहन कर पहुचे थे बुजुर्ग ने मॉल के करमचारी से इस पर बात की तो वहां से जवाब मिला कि आपने धोटी पहनी हुई है पहले पैंट पहन कर आई है उसके बाद ही एंट्री मिलेगी बुजुर्ग ने वहां करमचारियों और सेक्योर्टी गार्ट को बहुत समझानी की कोशिश की लेकिन किसी ने उनकी बात नहीं सुनी बुजुर्ग कहते रहे गएं कि उनका घर बहुत दूर है और वो वापस जाकर कपड़े नहीं बदल सकते लेकिन उनके समझाने का भी कोई फायदा नहीं हुआ जब बुजुर्ट शस्त के बेटे ने बात की तो उन्होंने बताया कि मॉल मेनेजमेंट ने ये नियम बनाया है कि कोई भी शक्स मॉल में धोती पहन कर नहीं आ सकता फिर क्या था खबर जैसे ही वाइरल हुई उसके बाद तो हंगामा खड़ा हो गया किसान संगठन विरोध में आ गए कई किसान धोती पहन कर जीटी वर्ल्ड मॉल पहुच गए वो मॉल के सामने वाली सड़क पर बैठ गए मॉल मेनेजमेंट के खिलाफ नारेबाजी भी की सोशल मीडिया पर भी लोगों ने नाराजगी जाहे की है घरणाट के शहरी विकास मंतरी के मुताविक ऐसी मामले में सरकार के पास कानून के तहट मॉल को 7 दिन के लिए बंद करने का प्रावधान है इसके पास जीटी मॉल पर 7 दिन के लिए ताला जड़ दिया गया सरकार ने घटना को खिसान का अपमान बताया करनाटर विधान सभा में भी मुद्धा जोरोशोड से उशला विधान सभा अध्यक्ष ने इस मुद्धे को उठाया उन्होंने सरकार से कारवाई की मांग की जिससे आगे ऐसी घटना ना हो भिरुड़ पोर्ट न्यूज 18 एक शहजादी की सोशल मीडिया पोस्ट पूरी दुनिया में वारल हो चुकी है वो शहजादी अपनी सोतन से इतनी परिशान हो चुकी थी कि उसने आप देखा नताव और तुरंती सोशल मीडिया के जरिये अपने शोहर को बोल दिया तलाक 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 बला की खुबसूरत वो शहजादी है UAE की शासक की बेटी शिखा माहरा जिसकी खुद की नेटवर्ट जो है 300 मिलियन डॉलर यानी करीब 2509 करोड रुपय है इसी पर देखिए स्पेशल रिपोर्ट उसे बेशकींती गेहनों का शौक है उसे घुर्जवारी का शौक है उसे कपडों का शौक है उसकी खुबसूरती की चर्चा दुनिया के सभी 194 मुलकों में होती है अपनी पूरी जिन्दगी में आम लोग जितना कमाते हैं उतना हर रोज खर्च करती है मेहनों की राजकुमारी है वो लेकिन उसी राजकुमारी के एक सोशल मीडिया पोस्ट ने पूरी दुनिया को सन्द कर दिया है ये हैं दुबाई की शहजादी शेक माहिरा बिंद जिन्होंने अपने पती को सोशल मीडिया पर बोल दिया है तलाक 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 ऐसा क्यूं हुआ शहजादी ने आखिर क्यों अपने शोहर को तीन तलाक दिया क्या गैद में थी दुबाई की राजकुमारी क्या प्रिंसेस के महंगे शौक पूरे नहीं कर पाया उनका शोहर या उनका बोल्ड अंदाज देख घबरा गये थे प्रिंसेस के शोहर क्या अपने शोहर से परिशान हो चुकी थी शहजादी इन सभी सवालों के जवाब हम आपको सिलसलिवार तरीके से बताने वाले हैं लेकिन सबसे पहले देखिए शहजादी की लाइफस्टाइल शहजादी को घोडों से खास लगाओ है ये हद से ज़्यादा अपने गोडों से प्यार करती है इनके अस्तफल में एक से बढ़कर एक गोड़े मौजूद है इनके पास एक ऐसा गोड़ा भी है जिसकी कीमत 3.4 मिलियन डॉलर बताई जाती है वो अक्सर दुबाई में होने वाले होर्स रेसिंग मुकाबलों में भी हिसा लेती है उनके पास इस वक्त दुनिया की आला नसल के 11 गोड़े मौजूद है इन गोडों की देखभाल पर सालाना 4 मिलियन डॉलर खर्च करती है इस से अंदाजा लगाया जा सकता है कि शहजादी होर्स राइडिंग की कितनी शौकीन है शेखा मेहरा का दूसरा शौकी काफी निराला है इन्हें स्विमिंग का बे इंतहा शौक है शेखा मेहरा एक बैतरीन स्वेमर है शेखा के जानने वालों का कहना है कि वो स्विमिंग इसलिए करती हैं ताकि वो फिट रहे हैं शेखा महरा के फिटनेस को देखने के बाद ये वाकई सच साबित होता है शेखा महरा रफ़तार की भी दिवानी है मीडिया रेपोर्ट्स के मुदाबिक शेखा मेहरा के लक्सरी कारों का एक बड़ा सा कलेक्शन है बताया जाता है कि मेहरा के पास 52 करोड रोपे के गोल लेंबॉर्गनी के साथ और कई बेश कींती कारें शामिल हैं जिसमें डाई करोड रोपे की मर्जिदीज ए एम जीजी 63, 11 करोड की बॉर्बी एडिक्शन की बिंक रॉल्स रॉय, 15 करोड की फेरारी, 22 करोड की बुप्ती सीरी शामिल है ये तस्वीरें शहजादी की शाही शादी की हैं शाही शादी की इन तस्वीरों को दुनिया देखती ही रह गए क्योंकि ये शादी धी ही इतनी खास और खर्ची ली लाखों डॉलर इस शादी में बानी की तरह बहा दिये गए थे आखिर दुबई की शहजादी की जो शादी थी मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक शहजादी की ड्रेस तयार करने वाले ड्रेस डिजाइनर ने अपने सभी असाइन्मन को छोड़ कर महीनों की मेहनत के बाद शहजादी शेखा मेरा की ये ड्रेस तयार की थी और देखिए जब शैजादी ने वो ड्रेस पहनी तो क्या बला की खोबसूरत देख रही थी मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी दावा किया जाता है कि शेखा महरा दुबई के प्रधान मंत्री अपने पिता शेख मुहम्मद बिन राशिद अल मक्तूम के कानूनों को भी नहीं मान थी उनकी जो मर्जी होती है वो खुले दिल से करती है स्लामिक कंट्री से तालुक होने के बाद भी शेखा महरा बिंदास जिन्दगी जीना पसंद करती है दरसल दुबई के शासर मुहम्मद बिन राशिद अल मक्तूम की बेटी शेखा ने पती के किसी और महिला से रिष्टे का रोप लगाते हुए उन्हें तलाक दे दिया है अब आपको दिखाते हैं कि कैसे शेखा महरा ने अपने शोहर शेख माना को सोशल मीडिया के जरिये तलाक दिया और क्या कहा अपना ध्यान रखें आपकी पूर पत्मी और चले फिलाल इस बुलेटर में इतना ही आगे आपको दिखाएंगे महरो राजस्थान नमस्कार